फटाक खबरें 30 सेकंड में डाउनलोड करें तक ऐप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं bihar tak, मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। बिहार में ज्वेलरी दुकानों पर अपराधियों का कहर बरकरार है। बड़ी खबर पटना के बाकरगंज से आ रही है, जहां 4 की संख्या में आए अपराधियों ने पटना के बाकरगंज के एसएस ज्वेलर में लूट की बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। पूरे मामले की अगर हम बात करें तो इस ज्वेलरी दुकान पर ग्राहक बनकर आए 4 की संख्या में अपराधियों ने दुकानदार से सामान खरीदने की बात कही और उसके बाद थोड़ी देर बाद बंदूक निकालकर वहां पर लूट की बड़ी वारदात को अंजाम दिया। माना यह जा रहा है कि लूट करोड़ों की हुई है और इस पूरे घटनाक्रम के बाद एक और तो जहां दुकानदार डरे सहमे हैं, घटनाक्रम बता रहे हैं, वहीं सर्राफा व्यापारी संघ भी बहुत परेशान है। बयान सुनिए।
हम लोग बाकरगंज को सबसे सेफ और सुरक्षित समझते हैं जो सोना चांदी का बिजनेस के लिए। अब बाकरगंज जैसे एरिया में, मेन बाकरगंज का एरिया में ऐसा हो जाएगा, हम लोग ने स्वप्न में भी कभी नहीं सोचा था।
वो भी दिन दहाड़े।
अभी दिन दहाड़े बगल में थाना है, सब कुछ है और दिन का 2 बजे ये घटना हो जाता है। अब उसमें भी अपराधी नहीं पकड़ा पाते हैं तो इससे बुरा स्थिति और क्या होगा। इस व्यापार को आदमी कैसे करेगा, कैसे व्यवसाय जिएगा।
टोटल सोना का सामान था, कैश था और 2-3 मोबाइल लेके चले गए।
किस तरह से आए थे? डायरेक्ट
वो कस्टमर बन के आए थे, सामान मांगे, उसके बाद थोड़ी देर के बाद वो लोग पिस्टल निकाल कर सबको भिड़ा के एक साइड कर दिए।
कितने लोग थे आप लोग इसमें?
हम लोग टोटल 7 आदमी थे दुकान के अंदर, एक कस्टमर बैठे हुए थे और वो लोग 4 आदमी थे।
सीसीटीवी में फुटेज होगा।
टोटल सिटी कॉलेज में रिकॉर्डिंग है।
फायरिंग भी हुई थी।
एक फायरिंग हुआ है जो ये साइड लगा हुआ है इसका छर्रा, हाँ। उसके बाद लेके वो लोग सामान लेके नीचे उतर के भाग गए, जिसमें एक गांधीनगर मोड़ पे पकड़ा हुआ है और थाना में अभी है।
बता दें कि पुलिस को घटना घटते ही इन्फॉर्म किया गया, लेकिन पुलिस को पहुंचने में 40 मिनट लग गए। इस बात से भी आसपास के लोगों में नाराजगी है। राहत की बात ये रही कि वारदात को अंजाम देकर भाग रहे 4 में से एक अपराधी को स्थानीय लोगों ने पकड़ लिया और उसके पास लूट का सामान भी था। पुलिस के देर से पहुंचने की वजह से बाकरगंज के सर्राफा व्यापारी आक्रोशित हो गए। सड़क जाम कर खूब हंगामा भी किया। अपराधी भागने के क्रम में लोगों द्वारा पकड़े भी गए। उसके पास से गहने का थैला भी मिला है। पकड़ा गया अपराधी पुलिस की गिरफ्त में है। पुलिस उससे उसके साथियों के बारे में पूछताछ कर रही है।
भागे हैं वो लोग, इसी क्रम में एक आदमी वहाँ गिरा है तो पकड़ाया है थाने में अभी। हाँ,
गांधी मैदान थाना में गिरफ्तार हुई।
गिरफ्तार।
मतलब पैदल ही थे वो लोग?
नहीं, गाड़ी मोटरसाइकिल से थे।
कितने थे संख्या में?
4, दो मोटरसाइकिल पर 4 आदमी थे।
दो मोटरसाइकिल, व्यक्ति थे चार।
घटना को देखकर ऐसा लग रहा है कि अपराधियों के मन में पुलिस का खौफ पूरी तरह से खत्म हो गया है, वो भी उस परिस्थिति में जब गांधी मैदान थाना महज 200 मीटर की दूरी पर है। पूरे मामले पर पुलिस का क्या कुछ कहना है, जरा सुनिए।
जो SS jewellers के यहाँ पे घटना हुआ है तो उसमें अपराधकर्मी भी पकड़ा गया है, एक बैग ज्वेलरी जो लेकर गया है वो भी रिकवर हो गया है, उसकी निशानदेही पे सभी ग्रुप भी चिन्हित हो गया है, एक लोडेड पिस्टल भी और जो मोटरसाइकिल यूज़ हुआ वो भी पकड़ा गया है। और ये पिछले 1 जनवरी से दो घटनाएं हुई हैं। तो एक का उद्भेदन जो मैंने आपको बताया उसमें लूट की वारदात नहीं थी, उसमें तो जो आपको बताया गया है कि किस कारण वो घटना हुई है, उस पर रंगदारी की भी बात नहीं है। और आज की घटना ऑफकोर्स लूट की घटना है और बाकी उसका अनुसंधान चल रहा है और बाकी जैसे ही आपको सब पूरा उद्भेदन हो जाएगा हम आपको उसकी जानकारी देंगे।
तो बेशक फिलहाल पुलिस अपराधियों की धरपकड़ का दावा कर रही है, लूट का सामान बरामद हो जाने का भी भरोसा दिला रही है, लेकिन लोगों का ये मानना है कि फिलहाल पुलिस सिर्फ शराबबंदी और ये चेक करने में मशगूल है कि लोग मास्क पहन रहे हैं या नहीं, क्योंकि थोड़ी दूरी पर थाना है और इन्फॉर्म करने के बाद भी पुलिस को पहुंचने में 40 मिनट का वक्त लग जाता है। और इस बात की नाराजगी सराफा व्यापारियों के साथ साथ आसपास के लोगों में खूब देखी गई। पटना से हमारे संवाददाता राजेश कुमार झा की रिपोर्ट आप देख रहे थे। चलते चलते आपको बता दें कि bihar tak अब नए लुक नए अंदाज में आपसे मुखातिब है। हमारा नया लुक आपको पसंद आ रहा है या नहीं, इस पर भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं।